सब्सक्राइब करें मेरे इस यूट्यूब चैनल को और दबाएँ बेल आइकन, जिससे आप पाएँगे और महत्वपूर्ण एवं रोचक जानकारियाँ और मेरे सारे नए वीडियोस।
नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएँ और मनोकामनाएँ पूरी हो। दोस्तों, आज इस हाथ के विषय में महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी को मैं दूँगा, जिसमें सर्वप्रथम जो है फिंगर के यहाँ पर जो है एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालाइज कर आपके सामने व्यक्त करूँगा। तो सर्वप्रथम आज कुछ जो है लिटिल फिंगर के विषय में महत्वपूर्ण जानकारी भी देना है मुझे। देखिए क्या होता है कि लिटिल फिंगर हाथ में हर एक जो बारीक बारीक चीज़ें हैं, इससे आसानी से व्यक्ति का जो है फ्यूचर या आसानी से जो है उसके विचारों के बारे में, उसके नेचर के बारे में, उसकी पर्सनैलिटी के बारे में, कैरेक्टर स्केच ये सब वगैरह आसानी से पता कर सकते हैं। लिटिल फिंगर व्यक्ति का एक उत्साह बताता है, एक उमंग बताता है कि व्यक्ति आलसी है कि उत्साह वाला है। कम्युनिकेशन स्किल तो बात की बात हो गई, ये ये सब चीज़ें जो है पहले आती हैं कि व्यक्ति किसी चीज़ को ठान रहा है, कोई भी कार्य अगर अपने हाथ में ले रहा है या फिर कोई भी उसको अपनी जो डिज़ायर है वो पूरी करनी है तो उसके लिए वो कितना अपने तरफ से श्रम कर रहा है, मतलब कितनी मेहनत कर रहा है उन सब के बारे में, वो क्या एटीट्यूड और जो है पर्सनैलिटी रखता है सामने वाले के प्रति, उसकी भावनाओं को समझता है कि नहीं, ये सब आसानी से जो है आपको यहाँ पर लिटिल फिंगर से इन सब बातों का भी पता चलता है। लिटिल फिंगर जब स्ट्रेट हो, चाहे उसकी लेंथ जितनी भी शॉर्ट हो या जितनी भी लॉन्ग हो, वो बात अलग है, परंतु लिटिल फिंगर जितनी सीधी रहे, ज़्यादा झुकाव नहीं लिए रहे और ये जो है थोड़ा इंडिपेंडेंट भी इस प्रकार से बना हुआ रहे, तो ये सीधे सीधे शो करता है कि ऐसा व्यक्ति सामने वाले की भावनाओं को समझता है और उनकी भावनाओं की जो है कद्र भी करता है। इसीलिए ऐसे लोग दूसरों का दुख दर्द समझने वाले होते हैं और बहुत आसानी से दूसरों को ये लोग भांप लेते हैं कि सामने वाला क्या बोलना चाह रहा है, क्या करना चाह रहा है, क्या भावनाएं रख रहा है। दूसरों के दुख में दुखी और सुख में जो है मतलब कुल मिला के खुश होते हैं। लिटिल फिंगर में यहाँ पर जो है लेंथ यहाँ पर आप बारीकी से और देख पाएंगे तो हल्की सी जो है शॉर्ट रहे, थर्ड फिंगर के फर्स्ट फोर तक नहीं गई, तो ये सीधे सीधे इंडिकेट करता है व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल को। कहीं ना कहीं ये जो है इनका नेचर में ये है कि मन के अंदर ही बात को दबाने वाला एक नेचर इनके अंदर रहेगा। ये डायरेक्टली जो है खुल करके किसी भी व्यक्ति से जो है बोल नहीं पाएंगे या फिर कहीं ना कहीं हिचकिचाहट इनके अंदर जो है रहेगी। तो ये जो है कम्युनिकेशन वीक होने का ये जो है निशानी होता है। थर्ड फिंगर की लेंथ आप देख पाएंगे कि फर्स्ट फिंगर के कंपैरिजन से ज़्यादा है, जिसके कारण व्यक्ति के अंदर सन की क्वालिटीज़ होती है। यानी ऐसा व्यक्ति कहीं भी जाएगा, किसी भी संसार में, किसी भी कोने में जाएगा, अपनी एक छाप जो है ऐसे लोग छोड़ के ही जाते हैं। इसीलिए ऐसे लोगों को फेम पॉपुलैरिटी मिलने के चांसेस बहुत ब्राइट होते हैं। जितने आप एक्टर ले लीजिए, जितने एक्ट्रेसेस देख लीजिए, बॉलीवुड हॉलीवुड या जहाँ के भी जो व्यक्ति फेमस हुआ है, आप 99% के प्लस में भी मैं जो है इसको प्रेडिक्ट कर सकता हूँ कि उनका आप देख पाएंगे कि थर्ड जो फिंगर है उसकी लेंथ ज़्यादा है, क्योंकि ये सीधे सीधे इंडिकेट कर रहा है कि जो व्यक्ति की जो कीर्ति है, जो उसका एक इमेज है, जो उसका एक चेहरा है, उसका नाम है, वो लाइफ में जो है बहुत फैलेगा, बहुत आगे तक पहुंचेगा। तो ये जो है इंडिकेट करने वाला होता है। वही यहाँ देख पाएँगे कि फिंगर का झुकाव जो है इस प्रकार से टेढ़ा है, जिसके कारण व्यक्ति अध्यात्म के तरफ, धार्मिकता जो है व्यक्ति के अंदर धीरे धीरे ज़्यादा बढ़ती है। कहीं ना कहीं ऐसे लोग थोड़े शनि से भी पीड़ित देखे जाते हैं। जब शनि की दशा, महादशा, अंतरदशा, साथ ही साथ साढ़े साती, ढैया, ये सब जब भी आता है, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इनको तकलीफें उस टाइम पे होती ही हैं। आते हैं फिंगर पे तो सीधी खड़ी रेखा आप देख पाएँगे तो ये शो करता है फ्रेंडली नेचर व्यक्ति का मिलनसार स्वभाव, जिसके कारण व्यक्ति आसानी से घुल मिल जाने वाला होता है। और वहीं जो आड़ी रेखा यहाँ पर बनती है, थोड़ी बहुत भी बनना कहीं ना कहीं अपनों से अनबन, मतभेद के योगों को शो करता है। तो ये इनमें आइडेंटिटीज बेसिकली जो एक पर्सनैलिटी व्यक्ति का आप जज कर पाते हैं, तो ये बेसिकली आपको सर्वप्रथम जो है एक जड़ पे जाना पड़ता है, जो कि फिंगर से आपको समझ में आ जाएगा, बाकी बातें अलग होती हैं। हल्का हल्का जो गैप यहाँ पर मेंटेन हो रहा है वो सीधे सीधे इंडिकेट करता है कि व्यक्ति जो है स्वतंत्र रहना चाहता है, वो किसी के अंडर में रह करके जो है प्रॉपरली वर्क नहीं कर पाते। उनको जो है खुला माहौल, खुला एरिया और अपने ऊपर दबाव जो है ऐसे लोगों को कुल मिला के पसंद नहीं होता। थंब जो है सीधे सीधे इंडिकेट करता है व्यक्ति के माइंड के विषय में, माइंड से रिलेटेड जितनी बातें हैं, जैसे कि व्यक्ति किसी के सामने झुकने वाला रहेगा कि नहीं, फ्लेक्सिबल है कि नहीं, फ्लेक्सिबल यानी कि सिचुएशन के हिसाब से ढलता है कि नहीं, कितना वो जैसे कोई भी सिचुएशन कठिनाई वाली आ गई तो कितना उसको हैंडल कर पाता है कि नहीं, और कितनी उसमें इच्छा शक्ति है, लॉजिकल है, वाद विवाद कर सकता है, धन वगैरह, माइंड, इंटेलिजेंसी सब आपको थंब से पता चलता है। तो थंब की लेंथ जितनी ज़्यादा होगी व्यक्ति जो है आपको देखने को मिलेगा कि उतना ज़्यादा ही अड़िग रहेगा, उसकी जो एक इमेज रहेगी, जो उसकी एक पर्सनैलिटी रहेगी, वो निखर के लोगों के सामने आएगी, क्योंकि वो दिखाएगा। और जिसकी शॉर्ट रहती है वो समाज से थोड़ा से जो है कटे कटे रहते हैं, वो प्रॉपरली अपनी आइडेंटिटीज़ दिखा ही नहीं पाते इसी कारण। तो यहाँ पर जो है आप लेंथ देख पाएँगे अंगूठे की, कुल मिला के सिंपल है, कोई ना ज़्यादा लॉन्ग है ना ज़्यादा शॉर्ट है। 90 डिग्री के एंगल जो व्यक्ति का इस प्रकार से यहाँ पर जो है अंगूठा जब लेते हुए देखने को मिले तो सीधे सीधे समझ जाइएगा कि व्यक्ति थोड़ा कहीं ना कहीं सेल्फ रिस्पेक्ट व्यक्ति के अंदर ज़्यादा है। रिलेशन भले ही बहुत अच्छा मेंटेन करे ना करे, लेकिन अगर किसी से टूट गया बिगड़ गया तो लंबे टाइम तक उसको खींचेंगे, यानी मतलब वही है सौ बात की एक बात की किसी के सामने जल्दी झुकेंगे नहीं। तो ये नेचर ऐसे लोगों में होता है। अब यहाँ पर आइए पाम के साइज़ पे, क्या देखने को मिल रहा है पाम का साइज़। एक इस प्रकार से जो है आप ड्रॉ कर सकते हैं, नहीं तो थोड़ा अच्छे से देख लिया करिए। तो ये आपको क्या मिलेगा, रेक्टेंगल, जिसकी साइडें जो हैं, ये साइडें हैं, इसकी लेंथ जो है ज़्यादा देखने को मिलेगी और ये जो है इसकी साइज़ कम रहेगी।
तो क्या होता है, ये शो करता है कि ऐसा व्यक्ति बोल करके कार्य करने वाले होते हैं। जो भी अपने जीवन में ऐसे लोग मतलब प्लानिंग बनाएँगे, कोई भी कार्य करेंगे, यानी ये भी आप कह सकते हैं कि पेट के अंदर बात ना पचना, इस प्रकार का भी प्रॉब्लम होता है। और थोड़े मतलब बोलने चालने वाले और अपने बोल करके ही ज़्यादातर ऐसे लोग कार्य आपको करने को मिलेंगे। अब पाम में देखिए कि कौन सा पर्वत बहुत ज़्यादा शुभ है, उभरा हुआ है, जिसके अंतर्गत वो व्यक्ति आता है। पाम में कुल मिला के नौ ग्रह हैं। नौ ग्रह आपको जो है बेसिकली यहाँ पर देखने को मिलेगा और उसमें जो भी आपको कुल मिला के जो भी पर्व है वो जितना ज़्यादा उभरा हुआ विकसित दिखेगा तो व्यक्ति उसके अंतर्गत आएगा, यानी उस ग्रह के प्रभाव उस व्यक्ति के ऊपर ज़्यादा रहेंगे। अब वो नेगेटिव है या पॉजिटिव है वो बात अलग है। तो यहाँ पर देखिए आपकी कौन सा जो है आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर आप देख पाएँगे कि जो है शुक्र जो है ज़्यादा स्पेस ले रहा है, ऊपरी पोर्शन भी जो है ऊपर के चारों ग्रह हैं ये भी अच्छे ले रहे हैं, परंतु गुरु पर्वत जो है ज़्यादा विकसित है, ज़्यादा एरिया कवर कर रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर सूर्य भी जो है ज़्यादा विकसित है, मरकरी थोड़ा कम स्पेस ले रहा है। तो बेसिकली ये जो है तीन ग्रह से मतलब इनके जो प्रभाव रहेंगे इनके ऊपर ज़्यादा रहेंगे। किसके? शुक्र के, गुरु के, शनि के, माफ़ करें सूर्य के। अब अब आते हैं यहाँ पर जो है मेजर लाइन। सबसे पहले एक एक पर्वत कर सारे पर्वतों के बारे में जो है जानते हैं। तो गुरु पर्वत पर आप देख पाएँगे कि यहाँ पर जो है आपको आड़ी रेखा देखने को मिलेगी। गुरु वल्या होता है ये। ये व्यक्ति के धार्मिकता को बताता है, व्यक्ति के दयालुपन के विषय में बताता है, व्यक्ति के कुल मिला के देखा जाए तो एक जो उसके अंदर इनकम सोर्स जो रहेगा उसके लाइफ में, उसके विषय में बताता है, कैसे उसके मतलब गुरु मिलेंगे, कितना वो सीखेगा, इन सब के विषय में बताता है। तो ये जो आड़ी रेखा होना शुभ होता है, व्यक्ति का जो भी धर्म कास्ट रिलीजन होता है, बहुत ऐसे व्यक्ति मान धर्म करने वाले होते हैं और खूब आदान प्रदान भी जो है इन सब चीज़ों में ऐसे लोगों का देखने को मिलता है। प्रोग्रेस लाइन निकली हुई है यहाँ से, ये इंडिकेट करती है व्यक्ति के लाइफ में बेहतरीन तरीके से प्रोग्रेस की, यानी व्यक्ति अपने लाइफ में जीवन भर कहीं ना कहीं आगे ही बढ़ेगा, पीछे नहीं जाएगा और अपने प्रयासों से ऐसे लोग खूब आगे बढ़ने वाले होते हैं। शनि के क्षेत्र की चर्चा करें, शनि का क्षेत्र स्पेस थोड़ा कम भी ले रहा है और थोड़ा उभरा हुआ भी नहीं है, जिसके कारण व्यक्ति थोड़ा जो है जीवन में चिंतित होता है, स्ट्रगल होता है। जैसा कि आपने फिंगर में भी देखा कि फिंगर का भी यहाँ पे झुकाव जो है कहाँ पर है, थोड़ी टिल्टेड है। तो ये सीधे सीधे इंडिकेट कर रही है कि शनि से प्रभावित होता है ऐसा व्यक्ति, जो कि आपको यहाँ पर भी देखने को मिल गया। क्योंकि भाग्य रेखा आप देखिए कि कितना शुभ इसका जो है प्रारंभ हो रहा है, चल रहा है, और हृदय रेखा पर आते से ही जब शनि पर्वत पे आना था एकदम से जो है डिक्लाइन हो गया, कम हो गया। तो ये भी जो है प्रॉब्लम थोड़ा जो है देता है।
सूर्य के क्षेत्र की चर्चा करें, प्लेस भी ज़्यादा ले रहा है, नॉर्मल है, ना ज़्यादा उभरा है ना ज़्यादा दबा हुआ है, और यहाँ पर हल्की सी जो है एक रेखा है जो इस प्रकार से गई है। तो थोड़ा जो है वाई का सिंबल नीचे के टाइम मतलब नीचे के तरफ में बनता हुआ जो है शुभ कुल मिला के नहीं होता, खराब भी बहुत नहीं होता। इसका इंडिकेट ये होता है कि व्यक्ति का नाम तो रहेगा जीवन में, मतलब एक अपनी छाप तो ऐसा व्यक्ति छोड़ेगा, परंतु बहुत देरी से ऐसे लोगों के नाम जो है उजागर होते हैं। मरकरी के माउंट पे आप जो है आएंगे बुध पर, तो बुध पर आप देख पाएंगे कि गाढ़ी रेखा जो है आपको देखने को मिलेगी एक से अत्यधिक। ये सीधे सीधे इंडिकेट कर रहा है कि व्यक्ति बहुत अच्छा बोलने चालने वाला होगा, या कह सकते हैं कि आकर्षित कर लेना, अब वो चाहे रूप रंग से हो, बातचीत से हो, बॉडी लैंग्वेज से हो, या किसी भी कारण।
अब जो है यहाँ पे सीधे हृदय रेखा के विषय में चर्चा किया जाए तो हृदय रेखा में आप देख पाएंगे कि ये प्रारंभ हो रहा है गुरु के क्षेत्र से और इस प्रकार से जा रहा है। तो ऊपर उठा हुआ जो हृदय रेखा होता है, ऐसे दो लोगों का दिल जो है बहुत बड़ा देखने को मिलता है और देखने को मिलता मतलब बहुत जो है दूसरों के रिस्पेक्ट करने वाले, रिलेशन निभाने वाले और कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन भी ऐसे लोगों के बंधे हुए होते हैं लोगों के द्वारा। ऐसे लोग बहुत ज़्यादा ही इमोशनल होते हैं, भावुकता बहुत ज़्यादा होती है, बहुत जल्दी दूसरों पर विश्वास भी कर लेने वाले होते हैं, जिसके कारण धोखा मिलने के चांसेस ऐसे लोगों को बहुत ज़्यादा होते हैं। माइंड लाइन की चर्चा की जाए तो माइंड लाइन यहाँ पर लॉन्ग है और स्ट्रॉन्ग है, जिसके कारण ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम आसानी से क्रैक करने में माहिर जो है साबित हो सकते हैं, क्योंकि इनमें जो है शार्प माइंड विथ जो एक हम कहते हैं कि कैच करना चीज़ों को, ऐसे जो लोग हैं बहुत अच्छे से कैच करते हैं, क्योंकि इनका माइंड जो है कैपेबल होता है लॉन्ग स्टडी के लिए, हार्ड स्टडी के लिए, इन सब के लिए। स्ट्रेट फॉरवर्ड होंगे, सीधे तौर पर लोगों से बात करने वाले रहेंगे और जितना ज़्यादा स्टडी के फील्ड से रिलेटेड या फिर आप कह सकते हैं कि जुड़े हुए रहेंगे, उतना ज़्यादा जो है इनके लिए बेनिफिशियल ये चीज़ साबित होगा। लाइफ लाइन का फ्लो जो है इस प्रकार से निकलते हुए मिडिल तक आया है, जिसके कारण व्यक्ति थोड़ा करियर फोकस, सेल्फ फोकस ज़्यादा होता है। वहीं शुक्र के क्षेत्र से भी आकर के रेखा जुड़ी है, जिसके कारण जो है परिवार से जो है इनका लगाव ज़्यादा रहेगा। ये बहुत ज़्यादा ही केयर करने वाले होंगे और इनका जो है लाइफ में बहुत कुछ उनके लिए ये करके भी जाएंगे। लाइफ लाइन से ऐसा नहीं है कि एक ही प्रोग्रेस है, जो है दो प्रोग्रेस यहाँ पर और देखने को मिल रही है at the age of thirty two. Then उसके बाद जो है यहाँ पर फिफ्टी एट सिक्सटी के एज में कोई इच्छा मनोकामना, कोई जो इनकी डिज़ायर होगी वो पूरी होने के चांसेस ब्राइट है। मंगल के क्षेत्र की चर्चा करें तो मंगल का क्षेत्र भी जो है यहाँ पर तकरीबन शुभ फल दे रहा है, लेकिन बाहरी मंगल ज़्यादा शुभ फल है, जिसके कारण ऐसे लोगों की मानसिक बलता अच्छी होती है, हर सिचुएशन को हैंडल कर लेने वाले होते हैं। शुक्र पर्वत यहाँ पर नॉर्मल है और प्रोग्रेस लाइन जो है गाढ़ी है और ऊपर की ओर उठती हुई जा रही है, तो प्रोग्रेस जो है लाइफ में ऐसे लोगों के अपॉर्चुनिटीज़ बेसिकली जो है अच्छे होते हैं और केतु माउंट नॉर्मल है। चंद्र के क्षेत्र से निकलने वाली भाग्य रेखा एक ही नहीं, यहाँ पर तीन तीन भाग्य रेखा जो है मेन यहाँ पर लक लाइन के साथ जुड़ गई है। तो बेसिकली ऐसे लोगों का जो है शादी के बाद बहुत अच्छा प्रोग्रेस लाइफ में देखने को मिलता है, किसी लड़की के जीवन में आ जाने के बाद।
वही मदर अटैचमेंट और सपोर्ट अच्छा रहता है, उनके कहे अनुसार चलेंगे, मतलब जो चलते हैं ऐसे लोग बहुत आगे बढ़ते हैं। दूसरी बात यह है कि विदेश में सेटलमेंट के चांसेस बहुत ब्राइट है, विदेश फॉरेन से अर्निंग के चांसेस बहुत ब्राइट देखने को मिल रहा है। वही यहाँ पर इस प्रकार से जो निकलने वाली लाइन है ये सब बिजनेस लक है। बिजनेस के द्वारा भी अच्छा धनार्जन होगा, मनी ट्रायंगल क्योंकि इसी के द्वारा बनते हुए देखने को मिल रहा है इनके हाथ में। तो कहीं ना कहीं बिजनेस का भी किरदार जो है जीवन में ज़्यादा रहेगा, आगे चल के बिजनेस में आजमाएंगे और एक से ज़्यादा बिजनेस होने के चांसेस भी ब्राइट है। राहु माउंट यहाँ पर नॉर्मल है और एक दो कष्ट जरूर देखने को मिल रहा है जो थर्टी एज के आसपास में रहा है। तो इस हाथ में तकरीबन जितनी बातें थी सब मैंने कवर करने की कोशिश करी। कोई और अगर प्रश्न रह गया हो तो ज़रूर पूछें, ज़रूर बताएं कैसा लगा ये वीडियो। वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर ज़रूर लाइक कर दें। मैं तब तक आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, अपना ख्याल रखिए।